Hello guys, welcome to my YouTube channel Geography Guru. Today we are here with the solution of class 10 science worksheet number 19। विज्ञान की आपकी Class 10 की worksheet है जो आज की 17 August की है, उसके सॉल्यूशन की बात करेंगे। तो एक छोटा सा वीडियो होगा जिसमें हम 2 या 3 मिनट में आपको उन 5 क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देंगे, वो भी रिटर्न में। चलिए देखते हैं। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर विजिबल हो रहा है। डेट जो दी गई आज की है 17 August 2020, worksheet number 19, subject is science. So first of all let's do check the questions. ये 5 क्वेश्चंस दिए गए हैं। पहला जो क्वेश्चन है आपका, किसी चालक का प्रतिरोध किन कारकों के ऊपर निर्भर करता है। तो यहाँ पे आप देखिए आंसर दिया गया है, ये 3 कारकों के ऊपर निर्भर करता है। चालक की अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, दूसरा चालक या तार की लंबाई, और तीसरा है पदार्थ की प्रकृति के ऊपर, जो कि आपकी वर्कशीट है उसमें भी दिया गया है। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, दूसरा क्वेश्चन जो दिया गया है कि एक तार की लंबाई L और प्रतिरोध R है, तो खींचे जाने पर, अगर उसको खींचा जाए तो उसकी काट की त्रिज्या आधी हो जाती है। खींच गई इस तार का प्रतिरोध क्या होगा, तो उसका सॉल्यूशन करके आपको दिया गया है। और इसका आप शॉर्ट में लिखना चाहो तो उसका जो प्रतिरोध है वो 4 गुना बढ़ जाएगा। ओके, 4 गुना हो जाएगा। तीसरा जो क्वेश्चन है वो ये है कि कॉपर का प्रयोग है वो तारों में क्यों किया जाता है। कॉपर धातु की प्रतिरोधकता कम होती है पहली चीज, अतः इसकी चालकता है वो अधिक है। जब प्रतिरोधकता कम होगी तो चालकता कंडक्टिविटी वो अधिक है, इस कारण इसका उपयोग विद्युत के तारों में किया जाता है। आपका फोर्थ जो क्वेश्चन है वो है कि उच्च चालकों की प्रतिरोधकता कितनी होती है। सामान्यतः उच्च चालकों की जो प्रतिरोधकता परिसर होता है वो 10⁻⁶ ओम से लेकर के 10⁻⁸ ओम के मध्य में होता है। इसमें सिल्वर, कॉपर, एल्यूमिनियम आदि शामिल है। फिफ्थ है कि विद्युत के तारों में या फिर जो बिजली के सामान होते हैं उनमें मिश्र धातुओं का उपयोग किया जाता है, जबकि शुद्ध धातुओं का उपयोग कम किया जाता है। क्यों? तो मिश्र धातु जो होते हैं, एलॉयज जो होते हैं, उनकी प्रतिरोधकता जो होती है वो शुद्ध धातुओं की अपेक्षा अधिक होती है, और प्रतिरोधकता जितनी अधिक होगी उतनी ही चालकता अधिक होगी। तो तापन के प्रभाव के लिए मिश्र धातुओं के तंतु है वो बनाए जाते हैं और इन्हीं का उपयोग किया जाता है, जैसे गीजर है या फिर जो आयरन प्रेस है या आप एसी वगैरह देखते हो तो वहाँ पर कहीं पर भी वहाँ पर अधिकांशतः मिश्र धातुओं का उपयोग किया जाता है, क्योंकि चालकता अधिक होती है और प्रतिरोधकता जो होती है वो शुद्ध धातुओं की अपेक्षा अधिक होती है। तो ये छोटा सा वीडियो था जिसमें हम सिर्फ आपके आंसर या सॉल्यूशन लेके आए। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए। Thank you, bye bye, take care, have a nice day.